हेलो व्यूवर्स, स्वागत है आपका हमारे चानल डेली हेल टिप्स पर दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी बड़ी लाइची से होने वाले स्वासलाबों के बारे में ची हाँ फ्रेंक्स, बड़ी या फिकाली लाइची यानि की ब्लाक कार्डमम खानी से बड़ी ही फायदे होते हैं और दोस्तों भारत में तो हजारों सालों से लाइची को उप्योग मसालों के रूप में किया जाता आ रहा है वेसे लाइची दो तरहा की होती हैं दोस्तों एक तो बड़ी लाइची और साथी दूसरी है छोटी लाइची छोटी लाइची मीछे पकवानों का स्वाद बढ़ाने के काम आती हैं जो कि दोस्तों हरी कलर की होती हैं वही बड़ी लाइची नमकीन पकवानों के स्वात को दुगना करती हैं ची हाँ दोस्तों इसके लावा बड़ी लाइची को काली लाइची, भूरी लाइची, लाली लाइची, ब्लैक आडमम आदी भी कहते हैं इसके बहुत ही सेधर health benefits हैं इस और शदी फल और साती मसाले में विभन प्रकार के खनीच पदार गयाने की दोस्तों विटामिन्स और साती पोष्चक तत्व अची माता में होते हैं और बड़ी लाइची में शामिल पोष्चक तत्व यान के नियूट्रेंट्स में नियासिन, राइबोफलेविन, थायामिन, विटामिन A, विटामिन C, सोडियम, पर्टाशियम, कैल्शियम, आइरन, तामबा, मेगनीशियम और साती दोस्तों जस्तों मौझूद रहते हैं इन पोष्चक तत्वों की मौझूद्गी के वज़ाँ से ये हमें कई प्रकार के स्वास समस्कियाओं से बिचाता है तो आईए जानते हैं बड़ी लाइची से होने वाले हेल्फ बेनिफेट्स के बारे में अगर आप हमारे चानल पर नियू हैं तो आप इसे वन टाइम सब्सक्राइब कीचे ये बिलकल फ्री है अनबल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे सभी कंप्लीट हेल्फ गाइड वारी नियू वीडियो की नोटिफिकेशन्स मिल सकें दोस्तों बड़ी लाइची दमा यानिके अस्थमा के रोगियों और 37 संबंदित बीमाईयों से जुझ रहे लोगों के लिए खास करकी फायदेबन है और इसके नियमे सेवन से अस्थमा, खांसी, फेफ़रों का सिकुणना, फेफ़रों की सुचन और साथी दोस्तों तपे दिख्यान की ट्यूबर किलोसिस या फे टीवी आदी रोगों से चुटकारा पाया जा सकता है इसके लिए दोस्तों बड़ी लाइची का सेवन करने के लावा पांस से दस मुन्दे बड़ी लाइची तेल यानिकी कारडमम ओयल में मिश्री को मिलाकर नियमे सेवन करेंगे तो इसे आपको दमामी काफी जिदा फायदा होगा और आपको अस्थमा जैसी बीमारी से थकावट दूर हो जाती हैं इसे पीस कर इसमें शहाद मिक्स करने और इसका सेवन करने से भी दोस्तों घबराहाट से दर्ट और सती थकावट नहीं होगी इसके लावा इसे खाने से दांतों और सांसों की दुर्गन और सती दोस्तों मसूड़ों की जो इंफेक्शन होती है उसे भी आपको छुटकारा मिलता है इसके लावा बड़ी लाइची को पीस कर मास्तिशक बालेप करने से एवं बीचों को पीस कर सूंगने से आपके सिर का धर्द यानिके हेडेक ठीक हो जाता है और दोस्तों एक से दो बड़ी लाइची के चुर्ण को दिन में तीन बार सेवन करने से आपके शरी का धर्द यानिके दोस्तों बाड़ी पें चीक होता है प्रोजाना बड़ी लाइची यानिके ब्लाक आडमम का सेवन करने से आपका बलड प्रिशों हमीशा कंट्रोल में रहता है इसलिए आप इसका सेवन जरूर कीचे और दोस्तों ये यूरिनरी हेल्थ के लिए भी काफी अच्छा माना चाता है जिसकी विज़ासे इसके सेवन से दोस्तों ब्लेड पेशर और सती गुर्डे की प्राब्लम यानि की किड्नी प्राब्लम्स दूर हो चाती है यानि दोस्तों यूरिनरी हेल्थ के लिए काफी अच्छा माना चाता है ये एक बहतरी इन डाय यूरेटिक भी है इसके सेवन से ना सिर्फ यूरिनिशन सही रहता है बलकि दोस्तों आपको किड्नी से रिलेटेड बीमार्यां भी दूर रहती है और साथी आपके किड्नी हमेशा हैल्दी रहती है इसलिए दोस्तों आप भी अपने भोजन को बनाने के टाइम पे बड़ी लाइची का स्थमाल जरूर कीचे साथी दोस्तों बड़ी लाइची से रोक प्रतिरोदक शमता भी बढ़ती है यानि कि आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है बड़ी लाइची में अंटिसिप्टिक और साथी अंटि बैक्टिरियल प्रॉपटिस मौजुद होती है इसमें 14 तरहां के बैक्टिरिया को खत्म गरने की शक्ति होती है इसलिए दोस्तों इसे खाने से बैक्टिरिया और साथी वाइरल इंफिक्शन से बचाव होता है इसलिए दोस्तों आप ये अपने इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने के लिए बड़ी लाइची का सेवन जरूर कीचे साथी दोस्तों ये आपके दान्तों में हुने वाले दर्द को भी कम करता है जी हाँ दोस्तों काली लाइची के जरीए दान्तों की कई दरहां की समस्क्या हैं जैसे की दान्तों और साथी मसूडों में सांक्रमन यानिकी इंफिक्शन से चुटकारा मिल सकता है इसके लावा इसके जरीए सांसों की दुर्गन से भी निजात मिलती है और दोस्तों बड़ी लाइची को पीसकर शहाद में मिलाकर च्छालों पर लगाने से आपके मुझे च्छाले ठीक हो जाते हैं और यदि आपके दान्त में दर्द हो रहा हो तो इसे में बड़ी लाइची और सती लॉंग के तेल यानी की दोस्तों कलब ओल को बराबर बराबर मात्रा में लेकर पीडा युक दान्त पर लगाएं इससे दान्त दर्द ठीक हो जाएगा इसके लावा दोस्तों आप 4-5 बड़ी लाइची को 400 मिली लीटर पानी में उबाल लीचे अब इस काड़ी से कुला करेंगे तो इसे भी दान्त कर दर्द ठीक हो जाता है दोस्तों नपन सक्ता में बहुत ही ज़्यदा फायदे बंद है लाइची इलाइची के बीच का चूरनस, सफेद, मुस्ली और साथे मिश्री को एक साथ मिलाकर 2-4 ग्राम की मातरा में नियमित सुभाशाम से बंद करने से नपन सक्ता में काफी ज़्यदा फायदा होता है दोस्तों विशाक पदार को दूर करने के लिए बड़ी लाइची यानि की बलाक आडमम के इस्तमाल करना बहुत ही ज़्यदा फायदे मन रहेगा जी हाँ दोस्तों हमारे शरीर में कई ऐसे विशाक पदार या फे टॉक्जन्स बनते हैं जिनका बाहर निकलना बहुत ही जरूरी हो जाता है बड़ी लाइची निशाक पदार को दूर निकाली का काम करती है और काफी हद तक वेड लूस करने में भी हैल्प करती है इसके साथी दोस्तों काली लाइची यानि की दोस्तों बड़ी लाइची का सेवन करने से आपको गर्मी में लू लगने से भी बचाती है इसलिए दोस्तों आप अपने भोजवन में बड़ी लाइची का स्तमाल जरूर कीचे दोस्तों अगर आपको पेट में दर्द की प्रॉबलम है तो ऐसे में 5 ग्राम बड़ी लाइची शूरू को शहत के साथ मिला कर खाने से पेट दर्द में काफी स्यदा फायदा होता है और साथी दोस्तों एक सी दो बड़ी लाइची की चूरू को दिन में 3 बार नियमें सेवन करने से पेट के दर्द में आपको अराम होता है और दोस्तों बड़ी लाइची यानि की ब्लैक आडमम से निकलने वाले रस आंतों और साथी गैस्ट्रिक ग्रांतियों को उत्यजित करने में सहयाग होते हैं यानि की दोस्तों ये ऐसे डीटी की समस्तिया का भी इलाज करने में सक्षम है यदि आप गैस्ट्रिक अलसर या फे पाचन विकार से बशना चाहते हैं तो बड़ी लाइची का उत्यों किया जा सकता है जी हाँ प्रेंट इसलिए आप भी बड़ी लाइची का सीवन करें आसीडीटी और साथी पेट के दर से निचात पाएं दोस्तों यदि आपके मुँ में अधिक ठुक आता हो या फे लाइची हो तो ऐसे में बड़ी लाइची यानि की बलाक आडमम और साथी सुपाली को बराबर बराबर पीस कर मिला लें और इसे एक से दो ग्राम की माता में लेकर चूसते रहने से लार यानि की सलाइवा कम बनता है और साथी लार का बेहना भी बन हो जाता है बड़ी लाइची अंटी आक्सिडेंसे भरपूर होती हैं और इसमें दो तरहां के अंटी आक्सिडेंस होती हैं लेकिन दोस्तों खासतोर से अंटी कैंसर अंटी आक्सिडंस भी पाय जाते हैं जो कि ब्रेस्ट, कॉलोन और साथी ओवेडियन कैंसर को रुकते हैं यसे कैंसर सिल्स का निर्मान और साथी विकास रुक जाता है जिससे कि दोस्तों आप कैंसर जिससे खतरनाग बीमारी के होने से बच्चाते हैं इसलिए दोस्तों आप भी अपनी सिहात को अच्छी रखने के लिए बड़ी लाइची को अपने फोचन में जरूर शामिल करें दोस्तों बड़ी लाइची यानि के ब्लैक आडमम बालों को लंबा काला घना बनाने में काफी मदद करती हैं रोसाना इसका सीवन करने से बालों का च्छना यानि के हेर फॉल भी बन हो चाता है और दोस्तों बड़ी लाइची में एंटियोक्सिडिन प्रॉपटीस होते हैं जो की बालों की समस्क्या के लिए बहुती स्यदा फायदेमन है इसके साथी दोस्तों काली लाइची हमारे तवच्छा के लिए भी बहुती स्यदा फायदेमन है यानिकी ये ना सिर्फ उम्र को ढढ़ने से रुकती हैं बलकि दोस्तों इससे तवच्छा के रंग में भी काफी निखा राता है और साथी आपके स्किन काफी ज्यदा टाइट होकी है तो दोस्तों थेना ये बड़ी लाइची ये बड़े ही जबरदस फायदे चीह हैं तो आप इसका सेवन करें और अपने आपको बनाएं हल्ली एंड फिट आपको ये इंफोर्मेशनल वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो का एक लाइक करना साथी से अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेक करना और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से दिलेटे कोई भी क्योरी सो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं हम आपका रिप्लाइज ज़रूर देंगे तिल दें दोस्तों इच हली एंड स्टेफिट बाई